आप सबका इजी ग्रस्ती में स्वागत हैं। सावन के महिने में शुक्ल पक्ष का प्रदोश व्रत 20 अगस्त को होगा। आज मैं आपको प्रदोश व्रत कथा सुनाती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रदोश व्रत कथा। एक नगर में तीन मित्र राजकुमार, ब्रहमनकुमार और तीसरा धनिक पुत्र रहते थे। राजकुमार और ब्रहमनकुमार विवाहित थे। धनिक पुत्र का भी विवा हो गया था लेकिन उसका गोना होना बाकी था। एक दिन तीनों मेटर स्त्रियों की चर्चा कर रहे थी. ब्रह्मन कुमार ने स्त्रियों की प्रशेंचा करते हुए कहा कि नारी हीन घर तो भूतों का डेरा होता है. धनिक पुत्र ने यह सुना तो तुरंध ही अपनी पत्नी को लाने का फैसला लिया. तब धनिक पुत्र के माता पिता ने उसे समझाया कि अभी शुक्र देवता डूबे हुए है ऐसे में बहु बेटियों को उनके घर से विदा करवा लाना बिल्कुल भी शुब नहीं होता लेकिन धनिक पुत्र ने एक नहीं सुनी और ससुराल पहुँच गया ससुराल में भी उसे मनाने की कोशिश की गई लेकिन वो नहीं माना कन्या के माता पिता को अपनी बेटिक की विदाई करनी पड़ी विदाई के बाद पती पतनी शहर से निकले ही थे कि बैल गाड़ी का पहिया निकल गया और बैल की टांग तूट गई दोनों को चोट लगी लेकिन फिर भी वो चलते रहे कुछ दूर जाने पर डाकू उनका धन लूट कर ले गए दोनों घर पहुँचे वहाँ धनिक पुत्र को साप ने डस लिया उसके पिता ने वैद को बुलाया तो वैद ने बताया कि वो तीन दिन में ही मर जाएगा जब ब्रामन कुमार को यह ख़बर मिली तो वह धनिक पुत्र के घर आया और उसके माता पिता को शुक्र प्रदोश वरत करने की सलहा दी और कहा की से पतनी सहित वापिस ससुराल भेज दिया जाए धनिक ने ब्रामन कुमार की बात मानी और ससुराल पहुँच गया धीरे धीरे सब कुछ ठीक हो गया और उनके घर में धन संपद्दा, सुक सुम्रदी सब कुछ बना रहा अगर आपको यह कता अच्छी लगी है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें धन्यवाद